नमस्कार दोस्तों, मैं हूं aashish luniya और आप देख रहे हैं all talent civil. दोस्तों आज हम जानेंगे Plastar ke bare me। Plastar हमारा किस प्रकार होना चाहिए, उसे किस प्रकार करना चाहिए, जिसकी फ्रंट दीवार पे जहां से हम सूत लाइन देखते हैं, सूत का धागा देखते हैं, वह फ्रंट साइड में हमें कितना मोटा Plastar लेना चाहिए और जिसकी बैक साइड में जहां ऊबड़ खाबड़ एरिया ज़्यादा रहता है, ईंटें बाहर अंदर रहती है, उस साइड में हमें कितना मोटा Plastar लेना चाहिए। तो दोस्तों हमें Plastar के पहले क्या प्रक्रिया करना चाहिए, इन्हीं सभी सवालों के जवाब आपको मैं दूंगा इस वीडियो में। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आपको पूरी नॉलेज मिल सके Plastar ke bare me। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ आप उसे आसानी से देख सके। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों वीडियो का टाइम ज़्यादा ना बढ़ाते हुए सीधे हम टॉपिक पर आते हैं। और दोस्तों Plastar शुरू करने से पहले दीवारों को इतना गीला कर दीजिए, इतनी तराई कर लीजिए ताकि दीवार पानी सोखना बंद कर दे। फिर उसके बाद में दोस्तों सीमेंट का घोल बना के घोल को पूरे दीवारों में हमें डालना है, ताकि दोस्तों ये घोल इसलिए डाला जाता है कि पहली चीज़ Plastar की पकड़ और ज़्यादा मजबूत हो जाती है। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जो सीमेंट की जो घोल रहती है, घोल की परत जो रहती है, वो वाटर प्रूफिंग का काम करती है। दोस्तों इससे क्या है, बाहरी सीड़न का जो पानी रहता है वो दीवारों तक पहुंचता नहीं है, वो वाटर प्रूफिंग परत का काम करती है। और अब दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं मेन टॉपिक की। दोस्तों Plastar कितना मोटा लेना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे फ्रंट साइड की दीवारों में, जहां से हमारी दीवारें बिल्कुल सीधी रहती है, जिस साइड से हमें सूत लाइन देखते हैं उस साइड में हमें उस साइड में हमारा Plastar जो होता है वो दोस्तों स्टैंडर्ड साइज जो होता है वो टेन एम एम का होता है। दोस्तों स्टैंडर्ड साइज जो है वो दस एम एम मोटा हमारा Plastar फ्रंट दीवारों में होना चाहिए, फेयर दीवारों में हमारा दस एम एम मोटा Plastar होना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं बैक दीवार की, यानी पीछे की दीवार की, जहां उबड़ खाबड़ रहता है उस साइड में दोस्तों हमारा जो स्टैंडर्ड साइज जो रहता है वो रहता है दोस्तों पंद्रह, पंद्रह एम एम, पंद्रह एम एम मोटा Plastar बैक दीवारों में हमें लेना है। दोस्तों अगर इससे अगर मोटा ज़्यादा चढ़ता है, जिस स्टैंडर्ड साइज की आपको बताया हूँ उससे अगर मोटा चढ़ता है तो दोस्तों इससे दीवारों का कोई नुकसान तो होगा नहीं, लेकिन आपका मटेरियल, आपके पैसे का नुकसान ज़रूर होगा। अगर दोस्तों इससे पतला अगर लगता है, इससे प्लस पत, इससे पतला अगर Plastar होता है तो दोस्तों यहाँ पे कुछ पैसों की बचत ज़रूर की जा सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको कोई फ़ायदा ज़्यादा मिलने वाला नहीं है, लेकिन दिक्कत आपको फिर भविष्य में होगी। बस दोस्तों, यही कुछ छोटी सी नॉलेज थी जो आपके साथ शेयर करना चाहता था, जिससे आपको कुछ फ़ायदा मिल सके। यूँ माने तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है इससे, अगर आपको इस चीज़ का नॉलेज नहीं है तो। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों इसे लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।